हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं ज्योति आप सभी का स्वागत करती हूँ Study with Ratnesh पर। आज के वीडियो में मैं लाई हूँ हिंदी का मोस्ट इम्पॉर्टेंट और एवरग्रीन टॉपिक क्रिया, जिसमें कि सकर्मक और अकर्मक क्रिया के बारे में विस्तार से जानेंगे। इस टॉपिक से एग्जाम में प्रश्न बनते ही बनते हैं। सकर्मक और अकर्मक क्रिया को लेकर स्टूडेंट्स में अक्सर ये कंफ्यूजन बनी रहती है कि सकर्मक क्रिया होगी कि अकर्मक क्रिया। आज के सेशन में हम आपके सारे डाउट्स क्लियर करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी हिट कर लें, जिससे कि हमारे द्वारा बनाए जा रहे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक ईजिली और सबसे पहले पहुंच सके। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे कि क्रिया यानी कि वर्ब होता क्या है। जिस शब्द से किसी भी काम का करना या होना पाया जाए वहाँ पे क्रिया होती है, जैसे कि पढ़ना, लिखना, खाना, पीना, आना, जाना इत्यादि। क्रिया का मूल रूप धातु कहलाता है, जैसे कि लिख, पढ़, जा, खा, रो, पा आदि, ये सब धातुएं हैं। धातुओं के अंत में अगर प्रत्यय लगा दिया जाए तो क्रिया बन जाती है, जैसे कि लिखता, पढ़ता, लिखना, पढ़ना आदि, ये सब क्रियाएं हैं। काम को करने वाला कर्ता कहलाता है। उदाहरण के लिए रमा खाना बनाती है। इस उदाहरण में खाना बनाने का काम रमा कर रही है, इसलिए रमा कर्ता कहलाएगी। कर्ता जो भी काम करता है उसे कर्म कहते हैं। जैसे इसी उदाहरण में रमा खाना बना रही है, यहाँ पे रमा जो कि कर्ता है वो खाना बनाने का कार्य कर रही है, इसलिए खाना कर्म है। अब बात करेंगे कर्म के आधार पर क्रिया के भेद की। कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद होते हैं। पहला सकर्मक क्रिया यानी कि ट्रांजिटिव वर्ब और दूसरा अकर्मक क्रिया यानी इंट्रांजिटिव वर्ब। अब बात करेंगे सबसे पहले अकर्मक क्रिया की। अकर्मक क्रिया का अर्थ होता है कर्म के बिना या कर्म रहित। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अकर्मक में कर्म के पहले आ जुड़ा है। आ का अर्थ होता है रहित यानी किसी चीज के बिना। तो जहाँ पर क्रिया में कर्म अनुपस्थित होता है वहाँ पे अकर्मक क्रिया होती है। जिन क्रियाओं का फल सीधा कर्ता पे पड़ता है वहाँ अकर्मक क्रिया होती है। उदाहरण के लिए मोहन हंसता है। यहाँ पे हंसना जो कि एक क्रिया है, इसका सीधा प्रभाव मोहन पे पड़ रहा है जो कि एक कर्ता है। इस उदाहरण में कर्म का अभाव है, इसलिए यहाँ पे अकर्मक क्रिया होगी।
अगला बात करेंगे सकर्मक क्रिया की। सकर्मक क्रिया का अर्थ होता है कर्म के साथ या कर्म सहित। वाक्य में जिस क्रिया के साथ कर्म होता है या कर्म के होने की संभावना होती है, वहाँ पे सकर्मक क्रिया होती है। जिस क्रिया का प्रभाव कर्ता पे ना पड़कर किसी दूसरे व्यक्ति या वस्तु अर्थात कर्म पे पड़ता है, वहाँ सकर्मक क्रिया होती है। उदाहरण के लिए विकास पानी पीता है। यहाँ पीना एक क्रिया है जिसका प्रभाव विकास पे ना पड़कर पानी पे पड़ रहा है, इसलिए यहाँ पे सकर्मक क्रिया होगी और यहाँ पे कर्म है पानी। कभी-कभी सकर्मक क्रिया का कर्म छिपा रहता है, जैसे उदाहरण के लिए राम गाना गाता है, राम पढ़ता है। यहाँ पे अगर देखें तो देखने से ऐसा लग रहा है जैसे कि ये अकर्मक क्रिया का उदाहरण है कि राम गाना गाता है, यहाँ कर्म कहीं नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन राम अगर गा रहा है तो वो कुछ ना कुछ गा रहा होगा और राम अगर पढ़ रहा है तो वो कुछ ना कुछ पढ़ रहा होगा। तो ये जो कुछ ना कुछ चीज़ है यही कर्म है। जैसे कि राम गाता है, उदाहरण में गीत ये छिपा हुआ कर्म है जिसकी कि हम संभावना कर सकते हैं। इसी तरह राम पढ़ता है तो राम कुछ ना कुछ पढ़ ही रहा है, तो यहाँ पे जो पुस्तक है ये कर्म है जो कि छिपा हुआ कर्म है। तो ये उदाहरण सकर्मक क्रिया का है। अगला बात करेंगे सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया की पहचान कैसे करेंगे। सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया की पहचान के लिए क्या, किसे या किसको आदि प्रश्न, इन शब्दों का, इन ये जो प्रश्नवाचक शब्द हैं, इन शब्दों का प्रयोग करके हम सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया की पहचान कर सकते हैं। कैसे करेंगे? वाक्य में क्रिया शब्द के पहले क्या, किसे या किसको ये प्रश्न करने पे यदि कोई उत्तर मिलता है तो वहाँ पे सकर्मक क्रिया होगी और अगर कोई उत्तर नहीं मिलता है तो वहाँ पे अकर्मक क्रिया होगी। परंतु एक बात ध्यान रखिएगा कि क्या, किसे और किसको प्रश्न करने पर जो उत्तर मिले वो कर्ता नहीं होना चाहिए, कर्ता के अलावा आंसर मिलना चाहिए। जैसे कि राम फल खाता है, तो यहाँ पे हम प्रश्न करेंगे खाना क्या है, खाना क्रिया है, क्रिया के पहले क्या का यूज़ करेंगे कि राम क्या खाता है, तो हमें उत्तर मिला राम फल खाता है।
तो यहाँ पे सकर्मक क्रिया होगी, क्योंकि हमें यहाँ पे क्या का उत्तर मिल गया तो सकर्मक क्रिया होगी। अब बात करेंगे दूसरे एग्जाम्पल की। बालक रोता है। इस वाक्य में रोना जो कि क्रिया है, क्रिया के पहले हम क्या का यूज़ करेंगे कि क्या रोता है। तो यहाँ पे हमें कोई भी उत्तर नहीं मिल रहा है तो अकर्मक क्रिया होगी। अब कुछ लोग सोचेंगे कि यहाँ पे अगर ये हो रहा है कि आ, क्या रोता है तो हमें आंसर तो मिल रहा है कि बालक रोता है, लेकिन अभी मैंने बताया कि क्या का यूज़ करने पे जो उत्तर मिलना चाहिए वो कर्ता नहीं होना चाहिए, और यहाँ पे बालक करता है। तो क्या का यूज़ करने पे हमें यहाँ पे बालक उत्तर मिल रहा है जो कि कर्ता है, कर्ता के अलावा कुछ नहीं है, तो यहाँ पे अकर्मक क्रिया होगी। अब बात कर लेंगे कुछ उदाहरण की। बच्चे मैदान में खेल रहे हैं, ये कैसी क्रिया है? तो ये एक अकर्मक क्रिया है, यहाँ पे कर्म का अभाव है। यहाँ पे अब कैसे पहचानेंगे कि ये कौन सी क्रिया है? तो खेलना जो कि क्रिया है, इसके पहले हम क्या का यूज़ करेंगे तो उसका आंसर हमें नहीं मिल रहा है। बच्चे क्या खेल रहे हैं, तो यहाँ पे क्या का आंसर तो मिल नहीं रहा है। मैदान में खेल रहे हैं, तो मैदान में जो है वो अधिकरण कारक का उदाहरण है। यहाँ पे ये अधिकरण कारक है मैदान में, यहाँ पे कर्म कारक उपस्थित नहीं है। इसी तरह का अगर एक एग्जाम्पल ले लिया जाए कि पक्षी आकाश में उड़ते हैं। बहुत लोग ऐसा सोच लेते हैं कि अगर उदाहरण लंबा है तो उसमें कर्म छिपा ही होगा, या उदाहरण छोटा है तो उसमें कर्म अनुपस्थिति होगा, तो इस वजह से भी उसमें सकर्मक और अकर्मक क्रिया लगा लेते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है। अगर ऐसे कोई देखें कि उदाहरण अगर लंबा है तो पक्षी आकाश में उड़ रहे हैं, तो ये भी एक लंबा सेंटेंस हो गया जिसे देख के ये सोचेंगे कि हाँ इसमें कर्म छिपा ही होगा, लेकिन यहाँ पे कर्म नहीं है। पक्षी आकाश में उड़ रहे हैं, आकाश में ये अधिकरण कारक है। यहाँ पे यहाँ पे कर्म अनुपस्थित होगा, इसलिए अकर्मक क्रिया होगी। इसी तरह भोजन पकता है, ये कैसी क्रिया होगी इसमें? इसमें सकर्मक क्रिया होगी। अब यहाँ पे अगर पकना क्रिया है, पकना के पहले क्या शब्द का यूज़ किया जाए तो होगा क्या पकता है, तो हमें उत्तर मिल रहा है भोजन पकता है, तो यहाँ पे सकर्मक क्रिया होगी। अब कुछ लोग ये सोचेंगे कि भोजन यहाँ पे कर्ता हो गया तो हमें उत्तर के तौर पे कर्ता मिल रहा है, तो यहाँ पे सकर्मक क्रिया कैसे हो गई? लेकिन भोजन यहाँ पे कर्ता नहीं है, भोजन खुद नहीं पक रहा है, भोजन को कोई ना कोई पका रहा है, और जो पका रहा है वो करता है, और कर्ता यहाँ पे हिडन है, तो इसलिए यहाँ पे सकर्मक क्रिया होगी।
बच्चा रोता है। यहाँ पे रोना जो कि एक क्रिया है, इसका सीधा प्रभाव बच्चे पे ही पड़ रहा है, कहीं दूसरी जगह नहीं पड़ रहा, तो यहाँ पे अकर्मक क्रिया होगी। बात करेंगे अगले उदाहरण की। <clears throat> अंकित टीवी देख रहा है। यहाँ पे जो देखने की क्रिया हो रही है उसका प्रभाव टीवी पे पड़ रहा है, सीधे अंकित पे ना पड़कर टीवी पे पड़ रहा है, तो यहाँ पे सकर्मक क्रिया होगी। माया सारा दिन सोती रहती है। यहाँ पे कर्म का अभाव है तो यहाँ पे अकर्मक क्रिया होगी। बात करेंगे अगले की, अनिल दौड़ता है। यहाँ पे भी कर्म का अभाव है। अगर हम दौड़ना जो कि एक क्रिया है, इसके पहले हम प्रश्नवाचक चिन्ह क्या क्या यूज़ करें, क्या दौड़ता है, तो हमें उत्तर मिलेगा अनिल दौड़ता है। लेकिन जो उत्तर मिल रहा है वो कर्ता मिल रहा है, जबकि जो उत्तर मिलना चाहिए वो कर्ता नहीं मिलना चाहिए, कर्ता के अलावा कुछ और मिलना चाहिए, तो इसलिए यहाँ पे अकर्मक क्रिया होगी। अब इसी से मिलता जुलता है अनिल दौड़ता से अनिल दौड़ दौड़ता है। यहाँ पे दौड़ने की जो क्रिया हो रही है वो सीधे अनिल पे ना पड़कर दौड़ पर पड़ रही है, इसलिए यहाँ पे सकर्मक क्रिया होगी। इसी तरह अगर एग्जाम्पल नंबर सेवन में हम प्रश्नवाचक शब्द क्या का यूज़ करके देखना चाहें तो अनिल क्या दौड़ता है, तो उत्तर मिलेगा अनिल दौड़ दौड़ता है। तो हमें क्या का भी उत्तर मिल गया, तो यहाँ पे सकर्मक क्रिया होगी। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करती हूँ कि आज की क्लास आपको बहुत अच्छी लगी होगी और आपके सारे डाउट्स भी क्लियर हो गए होंगे। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर अवश्य करें। जल्द ही मिलते हैं अपने नए वीडियो पर कुछ अमेजिंग इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।